हे डियर स्टूडेंट, इस video में हम क्लास टेंथ इंग्लिश पोएट्री का चैप्टर वन यानी the fountain का हिंदी एक्सप्लेनेशन करना सीखेंगे। इस पोएम को James Russell Lowell ने लिखा है। ये पोएम बहुत ही इंस्पायरिंग पोएम है। इस पोएम में कवि ने फाउंटेन के यानी फव्वारे के तीन विभिन्न रूपों का वर्णन किया है, जैसे कि यह सूर्य के प्रकाश में कैसा व्यवहार करता है, चांदनी रात में यह कैसा प्रतीत होता है तथा अंधेरी रात में ये कैसा प्रतीत होता है। कवि ने इस पोएम में इसके और भी विभिन्न गुणों का वर्णन किया है, जो इस पोएम को पढ़ने के बाद हम लोग जानेंगे। और अंत में कवि ने फव्वारे की तरह ताजगी, निरंतरता और स्थिरता पाने की इच्छा व्यक्त की है। स्टूडेंट, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इस पूरे वीडियो को देखने के बाद आप इस चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन करना बहुत ही आसानी से सीख जाएंगे। तो चलिए the fountain का लाइन बाय लाइन करके हिंदी एक्सप्लेनेशन करना सीखते हैं। Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. इस स्टांजा में कवि ने सूर्य के प्रकाश में फव्वारे का वर्णन किया है। कवि कह रहे हैं कि सनशाइन यानी सूर्य की रोशनी में, या फिर कह सकते हैं कि धूप में जो फव्वारा है वो फुल ऑफ भरा हुआ रहता है लाइट प्रकाश से, लीपिंग उछलता रहता है, फ्लैशिंग यानी चमकता रहता है, from morn till night, morn यानी मॉर्निंग यानी सुबह से, टिल नाइट रात तक। अर्थात कवि कह रहे हैं कि सूर्य के प्रकाश में या फिर कहें कि धूप में फव्वारा प्रकाश से भरा हुआ रहता है तथा सुबह से रात तक उछलता और चमकता रहता है। Into the moonlight whiter than snow, waving so flower like when the wind blow. इस स्टांजा में कवि ने चांदनी रात में फव्वारे का वर्णन किया है। कवि कह रहे हैं कि मूनलाइट यानी चांदनी रात में फव्वारा Whiter than snow, snow मतलब बर्फ होता है, यानी चांदनी की रात में फव्वारा बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखता है। वाइटर कंपैरेटिव डिग्री है वाइट का। Waving so flower like, waving यानी हिलता है, फ्लावर लाइक यानी फूल की तरह। When the winds blow, when जब, वाइंड्स यानी हवाएं, ब्लो यानी बहती हैं। यानी इस स्टांजा में कवि कह रहे हैं कि चांदनी रात में फव्वारा बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखता है और जब हवाएं चलती हैं तो फव्वारा फूलों की तरह हिलता है। Into the starlight rushing in spray, happy at midnight happy by day. इस स्टांजा में कवि ने फव्वारे का वर्णन अंधेरी रात में किया है। स्टार लाइट यानी तारों की रात, अंधेरी रात। कवि कह रहे हैं कि जो फव्वारा है वो अंधेरी रात में रशिंग बहुत तेज़ी से इन स्प्रे फुहार करता है। स्प्रे मतलब होता है फुहार, रशिंग मतलब तेज़ी से। Happy at midnight, midnight आधी रात, और आधी रात में भी यह प्रसन्न रहता है। हैप्पी बाय डे और दिन में भी प्रसन्न रहता है। कवि कह रहे हैं कि फव्वारा अंधेरी रात में बहुत तेजी के साथ फुहार करता है और अंधेरी रात में तथा दिन में प्रसन्न रहता है। Ever in motion blithesome and cheery, still climbing heavenward never a weary. Ever in motion, ever मतलब होता है हमेशा, इन मोशन गति में रहता है, यानी कवि कह रहे हैं कि फव्वारा हमेशा गति में रहता है। बिल्सम एंड चेरी, बिल्सम मतलब होता है प्रसन्न, एंड चेरी यानी आनंदित, और यह हमेशा प्रसन्न और आनंदित रहता है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवार्ड, और यह क्लाइंबिंग चढ़ता रहता है, हेवनवार्ड ऊपर की ओर, नेवर ए वियरी, और यह कभी थकता नहीं है। वियरी मतलब होता है थका हुआ, यानी कवि कह रहे हैं कि फव्वारा हमेशा गतिशील, प्रसन्न और आनंदित रहता है और ऊपर की ओर चढ़ता रहता है तथा कभी थकता नहीं है। Glad of all weathers still seeming best, upward and downward motion thy rest. Glad मतलब खुश रहता है, ऑफ ऑल वेदर्स सभी मौसमों में, यानी फव्वारा सभी मौसमों में खुश रहता है। स्टिल सीमिंग बेस्ट और अच्छा प्रतीत होता है। अपवर्ड और downward motion thy rest, upward यानी ऊपर की ओर उठना और डाउनवर्ड और नीचे की ओर गिरना, मोशन गति करना ही दाई रेस्ट तुम्हारा आराम है। दाई मतलब होता है तुम्हारा, कवि ने दाई को फाउंटेन के लिए लिखा है। यानी कवि कह रहे हैं कि फव्वारा सभी मौसमों में खुश रहता है और देखने में हमेशा अच्छा प्रतीत होता है। अपवर्ड और डाउनवर्ड यानी ऊपर की ओर उठना, पुनः नीचे की ओर आना, इसी प्रकार गति करना ही उसका आराम है, अर्थात वह गति करते हुए ही आराम करता है। Full of a nature nothing can tame, change every moment ever the same. यानी कवि कह रहे हैं कि फुल ऑफ भरा हुआ रहता है, ए नेचर प्रकृति से, फव्वारा हमेशा प्रकृति से भरा हुआ रहता है अर्थात सुंदरता से भरा हुआ रहता है। नथिंग कैन टेम, नथिंग कोई नहीं कैन सकता है, टेम पालतू बना, टेम मतलब होता है पालतू, यानी इसे कोई पालतू नहीं बना सकता है, अर्थात इसके गति को कोई बाधित नहीं कर सकता है। चेंज एवरी मोमेंट, यह हर क्षण, मोमेंट मतलब होता है क्षण या पल, यह हर क्षण बदलता रहता है। ईवर द सेम, फिर भी यह प्रायः सेम यानी एक जैसा ही रहता है। कवि कह रहे हैं कि फव्वारा प्रकृति की सुंदरता से भरा हुआ रहता है और इसे कोई पालतू नहीं बना सकता, अर्थात इसकी गति को कोई बाधित नहीं कर सकता। यह हर क्षण बदलता हुआ रहता है, फिर भी वह हमेशा एक जैसा रहता है। Ceaseless aspiring, ceaseless content, darkness or sunshine thy element. Ceaseless मतलब होता है कंटिन्यूअस, लगातार, एस्पायरिंग ऊपर उठते रहना, सीजलेस कंटेंट निरंतर संतुष्ट रहना, कंटेंट मतलब होता है संतुष्ट। डार्कनेस आर सनशाइन, डार्कनेस अंधकार में भी और सनशाइन सूर्य के प्रकाश में भी। दाई एलिमेंट ये इसके महत्वपूर्ण तत्व हैं। एलिमेंट मतलब होता है तत्व, यानी कवि कह रहे हैं कि अंधकार में या फिर सूर्य के प्रकाश में जो फव्वारा है वो लगातार ऊपर की ओर उठता रहता है और निरंतर संतुष्ट रहता है, और यही उसके मौलिक गुण हैं। Glorious fountain let my heart be, fresh changeful constant upward like thee. अब इस अंतिम स्टांजा में कवि फव्वारे को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि ग्लोरियस फाउंटेन, भव्य फव्वारे, शानदार फव्वारे। ग्लोरियस यानी भव्य या शानदार, स्प्लेंडर। ग्लोरियस यानी स्प्लेंडर, भव्य या शानदार।
कवि कह रहे हैं कि शानदार फव्वारे, लेट my heart be, मेरे हृदय को भी बना दो। कैसा बना दो? फ्रेश चेंजफुल कांस्टेंट, फ्रेश यानी ताज़ा, चेंजफुल परिवर्तनशील, कांस्टेंट स्थिर, अपवर्ड और हमेशा ऊपर की तरह उठने वाला, लाइक दी बिल्कुल अपने तरह। यानी इस स्टांजा में कवि फव्वारे से कह रहे हैं कि हे शानदार फव्वारे, मेरे हृदय को भी अपने तरह ताज़ा, परिवर्तनशील, स्थिर तथा हमेशा ऊपर उठने वाला बना दो। तो इस पोयम में हमने फव्वारे के विभिन्न स्थितियों में विभिन्न तरह के व्यवहार को देखा। इस चैप्टर का समरी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। आप इस वीडियो को पॉज करके इसे पढ़ सकते हैं अथवा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो स्टूडेंट, उम्मीद करता हूँ आपको इस पूरे चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन समझ आ गया होगा और कहीं भी कोई भी डाउट नहीं होगा। फिर भी अगर आपको कहीं कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप क्लास टेंथ इंग्लिश पोएट्री का सेकंड चैप्टर भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।